हलो एन वेलकम तो इस इगनिशन मैं हूँ स्वाती घंदेलवाल और आज हमारे शो में हम बताएंगे मर्सेडीज बेंज की जी एलेस जो हाली में भारतिय बजार में लॉंच हुई क्या है इस गाड़ी में खास और क्या है इसके फीचर्स चलते हैं इसकी टेस्ट ड्राइब पर एक दश्रक लंबा सफ़ा तै कर चुकी मर्सेडीज बेंज जी एलेस फुल साइज लगजरी सेग्मेंट में खास जगए रखती है इंडियन रोड़ पर 6700 यूनिट के साथ इसका अपना अगब दबा है और यही बादशाहत कायम रखने के लिए कंपनी लेकर आई है मर्सेडीज बेंज जी एलेस थर्ड जेनरेशन इस फ्लैक्शिप SUV को दो वैरियंट में कंपनी ने उतारा है पहला GLS 450 फॉर्मेटिक पैट्रोल और GLS 400D फॉर्मेटिक डीजल वैरियंट मर्सेडीज बेंज इंडिया ने इस तीसरे मॉडल को COVID-19 के कारण डिजिटली लॉंच किया है नई जेनरेशन GLS पुराने वैरियंट के मुकादले अब 77mm लंबी, 22mm चोहरी और 60mm लंबी वील बेस के साथ आती है जिसके चलते अब ये जागा केबिन स्पेस देती है नई GLS के एक्स्टीरियर पर गौर करें तो एक बोल्ड एक्टॉगनल ग्रिल के साथ मल्टी बीम LED हेड्लैंप स्टैंडट दिये गये हैं इसके साथी 112 LED पर हैड्लैंप और डे टाइम रुनिंग लाइट के साथ तीन LED सेग्मेंट्स मिलते हैं फ्रंट एब राउट पर एक क्रोम प्लेटेद अंडर गार्ड के साथ बड़ा एर इनलेट ग्रिल और बोनट पर दो पावर डोम्स दिये गये हैं पीछे की तरब टू-पीस LED टेल लैंप के साथ एक ट्री डैमेंशनल पैटर्न, एक सिंपल लुक वाला रियर बंपर विद अंडर बॉडी ग्लैडिंग, सिल्वर स्किट प्लेट और डूल एक्जॉस मफ्लस के साथ क्रोम बैजल्स दिये गये हैं ये SUV फाइफ कलर आप्शन्स में आती है जिसमें कैन्वा साइड ब्लू, सेलिनाइड ग्रेड, हाइसेंस रेड, उप्पीडियन ब्लैक और मुझावे सिल्वर स्किट शामिल हैं कार के इंटीरियर के बाद करें इसमें सिखनेचर, सिंग्यल यूनिट टज स्क्रीन दिस्प्ले के साथ इंपो एंटर्टेन्मेंट और इंस्टुमेंटेशन के लिए स्प्लिट स्क्रीन दी गई है इसके साथ ही इस SUV में मर्सीज का लेटिव जनरेशन एमबग सिस्टम है जो आपको बताएगा कि नेट्रो सिटीज में कौन-कौन से कोविट टेस्टिंग सेंटर्स मौजूद है कोई ऑप्षिनल रियर सीट एंटर्टेन्मेंट सिस्टम, फिल्म म्यूसिक और इंटरनेट इंजॉयमेंट के लिए 11.6 इंच डिस्प्ले दिए गए है इसके साथ ही कनेक्टिविटी सिस्टम के तोर पर मर्सेडीज मीक कनेक्टिविटी मौजूद है जो के जियो फिंसिंग के साथ आता है नई जी एलेस में लेटेस्ट जैनरेशन, ड्राइवर असिस्टेंट सिस्टम, हाइजेट सीटें, फाइल जोन क्लाइमिट कंट्रोल, पैनोरामिक संरूफ और काफ़ी कुछ दिया गया है इसके साथ ही सुबी में 11 USB पोर्ट, दो वायलेस चार्जर भी मिलते हैं वहें रियर चीट को एक पुश बटन के जरीए आप फोल भी कर सकते हैं इसके साथ ही इसमें बूट स्पेस को 2400 लीटर तक बढ़ा सकते हैं कंपनी ने इसमें एर्मैटिक सस्पेंशन दिये हैं जिसके चलते आप इस SUV की मुचाई एक बटन के जरीए बढ़ा और घटा सकते हैं वहें 64 Ambient Lighting System एक Advanced Feature है तो बल्मैस्टर Surround Sound System with 13 Speakers आपको साउन का शांदारन भवव देते हैं सेवटी के तौर पर कंपनी ने इसमें Active Park Assist के साथ 360 Degree Surround View Camera, Driver Assistance System, Blind Spot Assist और Active Brake Assist के साथी 9 Air Backs, Downhill Speed Regulation यानी DSR, Off-Road ABS और Car Wash Function दिया है पावर की बात करें तो कंपनी ने GLS 450 में 6 Cylinder In-Line Engine दिया है जो Electrified गितार, 48 Volt Technology और Integrated Starter Generator के साथ आता है ये Engine 367 HP की पार और 500 NM का अपनी टार्ग जनरेट करता है जिसमें Additional 250 NM टार्ग और 20 HP मिलता है लगबग यही Specification आपको Diesel Variant में भी मिलते हैं कंपनी ने इसी वज़ज़ से दोनों Variant की एक शोरूम की मत 99,90,000 उपर रखी है इस Premium Full Size Luxury SUV का मुकाद़ा BMW X7 से बताया जा रहा है गुल मिलाकर नई Mercedes GLS एक Blend है, Modern Luxury और Perfect Off-Road का तो चलिए, अब फाइनली हम बात करते हैं इसकी Pricing की, Competition की और क्या यह गारी आपको Consider करनी चाहिए Well, Performance-wise, Features-wise, Overall Product Package जो मिल रहा है वो बहुत इंटरिस्टिंग, बहुत बढ़िया है Price की बात करें, तो यह करोड की करीब आपको मिलेगी अगर आप On-Road की बात करते हैं, तो सवा करोड तक आप Expect कर सकते हैं इस गारी के लिए बट खास बात यह है कि इसकी Competition में BMW X7 आती है, जो काफी अच्छा प्रदर्शन दे चुकिए कि in fact overall SUV space के लिए ही जो demand है, वो काफी बढ़ गई है और GLS बहुत ही timely launch की गई है, यह फोड़ा करोना का concern है बड़ उसके बावजूत कंपनी का कहना है कि इसका response उन्हें बहुत बढ़िया मिला है, in fact उनका यह भी कहना है कि इस सेलिंग like hot cakes क्यूंकि यह 3-digit में almost sell कर रही ह which I think for the car of this size, it's quite commendable, but एक बहुत ही बढ़िया विकल्प है, अगर आप S-Class of SUV में travel करना चाहते हैं, तो GLS 2020, the updated version is really something we should consider. So चलिए, ये थी Mercedes-Benz की GLS 2020